नमस्कार और आप देख रहे हैं the RK News. दोस्तों, अभी थोड़ी देर पहले ही एक न्यूज़ आई है कि आज तक के मशहूर anchor rohit sardana अब इस दुनिया में नहीं रहे। उनका हार्ट अटैक से निधन हो गया और उन्हें कोरोना भी था। इस वीडियो में आपको उनकी जीवन परिचय और उनके पूरी जीवनी के बारे में बताऊंगा। रोजाना शाम को आज तक पर अपने टीवी न्यूज़ शो dangal के जरिए देश के महत्वपूर्ण मुद्दों पर डिबेट करने वाले तेज तर्रार पत्रकार rohit sardana देश के एक प्रसिद्ध और लोकप्रिय टीवी न्यूज़ एंकर हैं। टीवी न्यूज़ की दुनिया में rohit sardana एक जाना पहचाना नाम है। पत्रकारिता के जगत में काम करने की चाहत रखने वाले लाखों लोगों के लिए rohit sardana एक आदर्श हैं। तो चलिए जानते हैं rohit sardana की जीवनी और rohit sardana से जुड़े विवादों के बारे में। rohit sardana का जन्म कब और कहाँ हुआ? rohit sardana का जन्म 22 सितंबर को हरियाणा के कुरुक्षेत्र में हुआ। rohit sardana की पत्नी का नाम प्रमिला दीक्षित है। रोहित और प्रमिला की दो बेटियां भी हैं। rohit sardana अक्सर सोशल मीडिया पर अपनी बेटियों के साथ तस्वीरें साझा करते हैं। rohit sardana की शिक्षा। rohit sardana ने अपनी स्कूली शिक्षा कुरुक्षेत्र से ही पूरी की। स्कूली शिक्षा पूरी करने के बाद rohit sardana आगे की पढ़ाई करने के लिए हिसार चले गए। rohit sardana ने गुरु जम्बेदकर विश्वविद्यालय विज्ञान और प्रौद्योगिकी से मनोविज्ञान में स्नातक की डिग्री हासिल की है। इसके बाद rohit sardana ने मास कम्युनिकेशन में मास्टर्स की डिग्री हासिल की। rohit sardana का करियर। rohit sardana ने अपने करियर की शुरुआत रेडियो स्टेशन में नौकरी करके की। इसके बाद rohit sardana के सिटी केबल पे काम करने लगे। rohit sardana ने करीब डेढ़ साल तक सिटी केबल में काम किया, लेकिन वह कुछ बड़ा करना चाहते थे। ऐसे में वह हरियाणा छोड़कर दिल्ली आ गए। दिल्ली में rohit sardana की सबसे पहली ई टीवी नेटवर्क के साथ इंटर्न के रूप में काम करने का मौका मिला। फिर वह ई टीवी नेटवर्क में ही बतौर पत्रकार काम करने लगे। इस दौरान rohit sardana का ट्रांसफर हैदराबाद में कर दिया गया। हैदराबाद में rohit sardana ने इतना अच्छा काम किया कि उन्हें टीवी पर एंकरिंग करने का मौका मिला। बस यहीं से rohit sardana का करियर टीवी एंकर के रूप में शुरू हो गया। rohit sardana ने साल 2004 में सहारा के साथ जुड़ गए। सहारा में दो साल काम करने के बाद rohit sardana जी न्यूज़ में कार्यकारी संपादक के रूप में शामिल हो गए। जी न्यूज़ में काम करने के दौरान rohit sardana को पूरे देश में पहचान मिली। क्रिकेट का खास नॉलेज नहीं होने के बावजूद rohit sardana ने क्रिकेट आधारित कई शो किए। जी न्यूज़ पर rohit sardana का debate show ताल ठोक के काफ़ी लोकप्रिय हुआ। इस शो में rohit sardana देश के मुद्दों पर डिबेट करते थे। साल 2017 में rohit sardana जी न्यूज़ को छोड़कर आज तक में काम करने लगे। आज तक पर rohit sardana का debate show dangal भी काफ़ी प्रसिद्ध है। rohit sardana इन दिनों आज तक में ही काम करते थे। rohit sardana को पत्रकारिता जगत में उनके योगदान के लिए बेस्ट न्यूज़ एंकर अवार्ड से नवाजा जा चुका है। rohit sardana को माधव ज्योति सम्मान से नवाजा जा चुका है। rohit sardana को Sansui best news programme award से भी सम्मानित किया जा चुका है।